हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। तो समर चल रही है तो मुझे लगा क्यों नहीं एक ice cream की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की जाए। क्यों हम मार्केट की खाएं, हम घर में भी उससे भी अच्छी बना के खा सकते हैं। तो इसको मैंने बनाई है। फर्स्ट वाली जो हमारी है ये Cherry pop ice cream है। ये बहुत ही टेस्टी और यमी है जो आपको मार्केट में भी नहीं मिलेगी। और दूसरी ice cream मैंने बनाई है फॉर एवर, हमारे सभी की favourite choco chip chocolate ice cream, बहुत ही क्रीमी और टेस्टी। बच्चे बिलीव ही नहीं करेंगे ये मम्मी ने घर पे बनाई है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने जो यहाँ पे Plum लिए हैं, मैंने थोड़े से चेरीज़ लिए हैं। आप चाहें तो इसमें एप्पल भी डाल सकते हैं, ग्रेप्स भी डाल सकते हैं, ये आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है। तो इन सभी को मैं छोटा छोटा चॉप करके रख लिया है। तो मैंने इसमें एक कटोरी करीब मैंने चेरीज़ लिए हैं, मैंने 4 से 5 यहाँ पे Plum लिए हैं। तो इन सभी छोटे छोटे काट लिए हैं, थोड़े से मैंने काट के पहले ही रखे हुए थे। तो इन सभी को मैंने एक बोल में मिक्स करके रख लिया है। अब मैंने इनको सभी को कैरेमलाइज़ करूँगी। उसके लिए मैंने 4 टेबल स्पून शुगर लिया है। इस जो हम बनाएंगे, जो हम कैरेमलाइज़ करेंगे शुगर को, इसको हम ऑलवेज़ मीडियम फ्लेम पे करेंगे, जिससे कि हमारी शुगर है ईजिली मेल्ट होगी और वो जलेगी भी नहीं। जिससे जो उसका टेस्ट बहुत कई बार ख़राब हो जाता है। तो उसको धीरे धीरे चलाते रहिए आप और इसको आप मेल्ट होने का थोड़ा वेट करिए उसको। देखिए हमारी शुगर जो है धीरे धीरे मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। फिर धीरे धीरे अपनी जो कलर है उसको चेंज करना स्टार्ट कर देगी। अभी लाइट ब्राउन है, धीरे धीरे ये थोड़ा सी डार्क ब्राउन होगी, तभी हमें अपने जो fruits कटे हुए रखे हैं वो हमें इसके अंदर डाल देने हैं, जिससे हमारे जो fruits का जूस है और शुगर सिरप है आपस में मिलके बहुत ही अमेजिंग टेस्ट देते हैं। तो इस प्रोसेस को मैंने 5 मिनट्स किया है मीडियम फ्लेम पे, जिससे हमारे जो fruits हैं वो सॉफ्टन हो जाएंगे और जो उसके जूसेस हैं वो शुगर के साथ में मिक्स होके बहुत ही अच्छा फ्लेवर देने वाले हैं। तो देखिए इसको मैंने धीमी आंच पे ऐसे पकाना स्टार्ट किया है। आफ्टर 5 मिनट्स आप देखेंगे जो हमारा कलर होगा इन fruits का बहुत ही अमेजिंग होगा। देखिए कितना चेरी रेड कलर कितना सुंदर लग रहा है। ये हमारे ice cream में बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा और बहुत ही अच्छा कलरफुल लुक भी देगा। इसको ठंडा होने के लिए मैंने एक बोल में निकाल लिया है और इसी पैन में हम एक बार अपने dry fruits को और कैरेमलाइज़ करेंगे। तो उसके लिए मैंने 2 टेबल स्पून यहाँ पे शुगर ली है। इसको मैंने सेम वैसे ही प्रोसेस किया है, मीडियम फ्लेम पे इस शुगर को हम मेल्ट करना स्टार्ट करेंगे। सो इन बिटवीन हम जो एक प्लेट है उसको हम ग्रीस कर लेंगे घी के साथ में, जिससे जो हमारे dry fruits हैं इसमें हम स्प्रेड कर सकते हैं और वो आपस में चिपकेंगे नहीं और बहुत ही क्रिस्पी हो जाएंगे। तो देखिए हमारी जो शुगर है धीरे धीरे मेल्ट हो रही है, उसका कलर भी चेंज होना स्टार्ट हो रहा है। जब वो फुल्ली मेल्ट हो जाए तब हम इसमें अंदर dry fruits को चॉप्ड रखे हमने उनको डाल देंगे। बस इसको हमें अच्छी तरह मिक्स कर लेना है, जिससे कि हमारे जो शुगर है और जो हमारे dry fruits हैं आपस में अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। और बस इसको हम यहाँ पे गैस बंद कर देंगे और जो हमारी ग्रीस वाली प्लेट थी उसमें हम इन dry fruits को ठंडा होने के लिए 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसको स्प्रेड कर दीजिए अच्छी तरह, जिससे ये ठंडे होके ये क्रिस्पी बन जाए एकदम।
तो नाउ अपनी ice cream के लिए मैंने यहाँ पे 1 cup Whipped cream ली है। ये स्वीट नहीं है, तो चाहें तो आप स्वीट वाली भी ले सकते हैं, फिर आप उसके अकॉर्डिंग अपना शुगर ice cream में डाल सकते हैं। इस प्रोसेस को मैंने 5 to 7 minutes में कंप्लीट किया है। तो हमारी जो Whipped cream है वो अच्छी तरह विप हो जाएगी और थोड़ी सी थिक हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं जो इसकी कंसिस्टेंसी है थिक होना स्टार्ट हो गया है। तो मैक्सिमम आप 5 to 7 minutes में इसको आप देख सकते हैं थोड़ी थिक हो जाएगी। मैंने यहाँ Thick milk बना के रखा है, 1 लीटर को उसको मैंने हाफ में रिड्यूस कर लिया है। अगर आप जानना चाहते हैं Thick milk कैसे बनाते हैं तो मुझे ज़रूर बताएं, मैं उसका अलग से वीडियो बना के आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब जो हमारे fruits हैं, मैंने थोड़े से fruits इसमें जो हमारे Whipped cream करके रखी थी मैंने उसमें डाल लिया है। मिल्क भी पड़ा हुआ है इसके अंदर, थोड़े हमारी वो जो बैटर है थोड़ा सा थिक होना स्टार्ट हो गया है। अब मैंने थोड़ा सा इसमें एसेंस डाला है मिक्स फ्रूट का, और जो हमारे dry fruits थे कैरेमलाइज्ड वो हमारे ठंडे हो चुके हैं, फुल्ली क्रिस्पी हो चुके हैं। आप देख सकते हो फुल्ली क्रिस्पी हो चुके हैं। तो इन सभी को आपको ग्राइंडर में करने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी पॉलीथिन है आप या फिर कोई क्लॉथ है उसमें रख के उसको आप बेलन से या फिर जो हमारी रोलिंग पिन होती है उसके साथ आप थोड़ा सा क्रश करके उसको आप कोर्स फॉर्म में या फिर दरदरा ऐसा है उसको हम फॉर्म में रखेंगे। और इनको जो है एक प्लेट में निकाल लेंगे हम dry fruits को। देखिए हमारे जो dry fruits बिल्कुल ऐसे कोर्स फॉर्म में होने चाहिए। अब मैंने यहाँ पे Powderedsugar 2 tbsp डाले हैं इसके अंदर, और मैंने थोड़े से इसके अंदर जो हमारे कैरेमलाइज्ड हमारे जो dry fruits हैं उनको डाला है। इन सभी को अच्छी तरह मिक्स कर देंगे हम। देखिए fruits and dry fruits सभी इसमें डाल दिए हमने इसमें कोई कलर यूज़ नहीं करा है। अब इसको हम कंटेनर में डालेंगे। जो हम डालेंगे हमारा बैटर उसको सब मिक्स करके डालिए, अदरवाइज़ हमारे जो fruits and dry fruits नीचे बैठ जाएंगे। तो उसको मिक्स करके डाला। मैं थोड़े से मैंने fruits डाले हैं इसके अंदर, ऊपर थोड़े से dry fruits डाले हैं, और मैंने इसको 1 आवर के लिए रख दिया है सेमी सॉलिड होने के लिए। और थोड़ा सा जो हमारा बैटर बच गया था ice cream का उसको मैंने दूसरे कंटेनर में ट्रांसफ़र कर दिया है। सेम प्रोसेस मैंने इसमें करा है। इसको मैंने 1 घंटे के लिए रखा है सेमी सॉलिड होने के लिए। उसके बाद हम ऊपर से जो हमारे बचे हुए fruits and dry fruits हैं उनको हम साथ में डेकोरेट करेंगे, जिससे वो नीचे नहीं जाएंगे और वो ऊपर डाल के ना उसका जो लुक आएगा ice cream का वो बहुत ही सुंदर आएगा। आप खुद देख सकते हैं वो कितना देखने में ब्यूटीफुल लग रहा है। और थोड़े से dry fruits हैं, आप उसको भी वैसे डाल सकते हैं इसके ऊपर। और सेम प्रोसेस मैंने दूसरे कंटेनर में भी किया है। थोड़े से fruits डाले हैं ऊपर से और थोड़े से जो हमारे बचे हुए dry fruits थे कैरेमलाइज्ड वाले उनको मैंने डेकोरेट कर दिया है, जिससे वो खाने में बहुत ही क्रंची टेस्ट देने वाले हैं।
तो चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करेंगे choco chip chocolate ice cream, most favourite. इसलिए मैंने आधे कप Whipped cream ली है, इसको मैंने अच्छी तरह विप कर लिया है और जब तक थोड़ी सी ये थिक ना हो जाए तब तक हम इसको विप कर लेंगे। और मैंने यहाँ पे 1 कप की जगह मैं यहाँ पे 2 कप Thick milk डाला है। अगर आपको सीखना है वो कैसे बनाते हैं तो मुझे ज़रूर बताएं, मैं वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी आपके साथ। और मैंने यहाँ पे 4 tbsp Powderedsugar डाली है एंड मैंने यहाँ 3 tbsp जो कोको पाउडर होता है उसको मिक्स किया। ये मेरा अनस्वीटन्ड है इसलिए मैंने यहाँ पे शुगर थोड़ी ज़्यादा डाली है।
अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स चोको चिप्स होते हैं उनको डाला है। इन सभी को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे हम। अगर आप चाहें तो आपके पास अगर चॉकलेट एसेंस है तो आप थोड़ा सा वो भी डाल सकते हैं इसमें। मेरे पास एक्चुअली था पर मैं भूल गई डालना, तो उससे भी टेस्ट हमारा चॉकलेट का और भी सॉरी ice cream का बहुत ही अच्छा आने वाला है। तो इन सभी को आप अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे हम। यहाँ पे मैंने दोबारा से 3 टेबलस्पून Powderedsugar और डाली है, because जो हमारा अनस्वीटेंड कोको पाउडर था वो थोड़ा बिटर लग रहा था ice cream में, तो मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा शुगर डाली है इसके अंदर। आप चाहें तो हल्का टेस्ट करने के बाद इसको फ्रीज़ करने रख सकते हैं। तो मैंने इसको कंटेनर में निकाल दिया है और इसको मैंने 1 आवर के लिए रख दिया है। जब ये सेमी सॉलिड हो जाएगा तो हम ऊपर से थोड़े से और भी चोको चिप डाल सकते हैं। चाहे तो आप इसको वैसे भी सेट करने के लिए ओवरनाइट रख सकते हैं। तो आपको अभी तक मेरी ice cream की रेसिपीज़ कैसी लगी हैं, अगर आपको अच्छी लगी तो please share with your friends and family and do subscribe my channel. Thanks for watching, bye bye.